अम्बानी परिवार ने अपने बेटे का विवाह किया। हमारे यहां यह माना जाता है कि महाजनों के रास्ते पर यह समाज चलता है। महाजनों यह नगदस सप्न था है। यह भी कहा गया है यद्यदा चरतिष्रेष्ठहा तत्त देवेतरो जनहा सहयत प्रमानम कुरूते लोकस तदन वर्तते। जैसा बिशिष्ट जन कर देते हैं आम लोग भी उसी का अनुशरण अनकरण करते हैं। तो हमको जब यह बताया गया कि यह ऐसा एक विवाह हमभानी परिवार के द्वारा किया जा रहा है। जिसमें लंबे समय तक कई कारेक्रम आयुजित किया जा रहे हैं। लेकिन किसी एक दिन भी एक बोतल सराब नहीं परोशी जा रही। पुरी तरह से इस बारे में दिर्टाक से बेवत्था बनाई गई है कि शराब किसी भी दिन, किसी हालत में परुशी नहीं जाए हजारों वेंजन बनाये जा रहा हैं, अलग-अलग मौकों पर लेकिन एक दिन भी कोई भी मांसाहार का वेंजन उसमें नहीं बनाया जा रहा है इतना ही नहीं बहुत सारी जो धार्मिक बिदियां हैं उनका यधावत अनुपालन किया जा रहा है और आशिरबाद गोष्टी में पहले वगवान की पूजा करके उनसे आशिरबाद लिया जा रहा है फिर गुरुजनों से आशिरबाद लिया जा रहा है फिर स्रेष्ट पुरुशों से आशिरबाद लिया जा रहा है इस तरह से भारती ये संस्कृती का अनुसरन करते हुए ये विवाह किया जा रहा है तो हम लोगों ने समझा कि ऐसे कार्य को अपना आशिरवात देना चाहिए जिससे हमारे देश में अब क्या हो गया है हम जानते हैं हम तो बड़े लोगों में भी जाते हैं और सामाने लोगों में भी जाते हैं गरीब से गरीब घर में भी जाते हैं हमको पता है आज परिस्थिती ये है कि विवाह का आयवजिन करने पर बराती ही नहीं आते कह देते हैं कि हमारे लिए क्या वेवस्ता है अमुक चीज की वेवस्ता है की नहीं हमारे पास लोग आते हैं रोते हुए कि हम शराब नहीं परोसना चाहते लेकिन बरातियों की मांग है महराजी हम क्या करें वो कह रहे हैं कि हमाएंगे ही नहीं हमारे लिए क्या वेवस्ता है और अगर बेवस्था ना करो तो वापस नाराज हो के चले जाते हैं तो जहां देश में ऐसी परिस्तिती बन गई हो कि कोई भी उत्सव गिना शराब के ना तो शुरू होता हो ना तो पूरा होता हो वहाँ पर इतना बड़ा योजन एक व्यक्ति ने करके दिखा दिया जिसमें सराब नहीं परोसी जिसमें मांसाहर नहीं परोसा तो ये एक बहुत अच्छा कारी हम लोगों को लगा तो हम लोगों ने समझा कि जा करके इनको आशिरवात करना चाहिए और उन्होंने बड़ी शर्दा से बुलाया था और मर्यादा रखते हुए सब निभाया भी अखिल भारती ये संत समिती ये आरोप लगाई है कि संतों को साधी जवा में नहीं जाना चाहिए इसमें क्या क्या है देखिए शादी विवाह क्या है पहले ये समझना पड़ेगा ये जो शब्द बोल रहे हो आप न अगर ये उन्हीं के द्वारा कहा गया संत समिती के किसी विक्ती के द्वारा कहा गया शब्द है तो हमारी आपत्ती है हमारे यहाँ शादी होती ही नहीं है शादी शब्द ही हमारे हिंदूओं का नहीं है हमारे यहां विबाह शब्द है तो शादी शादी का तो सवाली नहीं है हिंदू में आप शादी शब्द का उचारण ही कैसे कर पाते हो पहले तो यह बताओ और दूसरी बात यह है कि विबाह है क्या तो आप जानेंगे कि हमारे वेद में हमारे शास्त्र में चार वर्न और चार आश्रम बताये गए हैं चार आश्रम में प्रमचरिय आश्रम, ग्रिहस्त आश्रम, वानप्रस्त आश्रम और सुन्यास आश्रम है और इन में चारों में हमारे शास्त्रों ने विद्वानों ने कहा है धन्यों ग्रियस्थ आश्रम है ग्रियस्थ आश्रम सबसे बड़ा आश्रम सबसे धन्य आश्रम बताया गया है क्यों कि बाकी के जो तीन आश्रम है वो भी ग्रहस्त आश्रम पर ही निर्भर करते हैं प्रमचारी के पास कोई उत्पादन नहीं है वो ग्रहस्त आश्रम से ही स्वयम उत्पन होता है और ग्रहस्त आश्रम से ही उसको खाने पीने को मिलता है पालन पोशन होता है इसी तरह से पानप्रस्त और सन्यासी भी अपने पास कुछ नहीं रखता है जब उसको भूख लगती है तो ग्रहस्त आश्रम के पास जाना पड़ता है हमारे गुरुजी महराज कहा करते थे हम लोग सन्यासी हैं साड़े तेईस गंटे के सांसा हैं तो हम लोग उनसे पूछते थे कि साड लेकिन जब भूख लगती है तो किसी न किसी ग्रहस्त के दरवाजे जाकर के हमको भी विक्षा याचना करनी पड़ती है और उस समय हम विक्षुक हो जाते हैं तो ऐसी परिस्तिती में जो ग्रहस्त आश्रम है उस ग्रहस्त आश्रम को अगर हम बल नहीं देंगे तो कौन ब आश्रम में किसी को आश्रवाद देने जलिए नहीं जाना चाहिए और ऐसा कोई वाकिय कहीं अपने शास्तिरों में उपलब्द नहीं होता है और हमारे जो पूर्वो पुरुष हैं उन पूर्वो पुरुषों में पुरी के शंकराशारी पूजय पात निरिंजन देव ती अधु के साथ खड़े होकर के आश्रवाद दे रहा हैं तो इसका मतलब पूरी के पूरुष शंकराशारी निरंजिन देव तीर्थ जी महाराज जिन को बहुत बड़ा धर्म शास्त्र का ज्याता माना जाता था और अपने समय में वो शंकराशारियों में सबसे अधिक पूरी के शंकराशारी महाराज उनके बारे में लोगों ने बताया होटो बेजा हमारे पास कि वो हमारे विवाह में आकर के हमको आश्रवाद दे करके गए हैं तो ये जो हमारे पूर्व पूरुष हैं पूजनी पूरुष हैं ये विवाह में जाकर के और आश्रवाद दे ग्रियर्मरें और इसलिए तरह की बातें और किसी रागत दुश से कह देना अलग बात है लेकिन धर्म की रक्षा के दिरिष्टि कौन से काम करने वाले वैक्ति के लिए दुश्रीत निशित रूप से किसी भी ज्रयलत आश्रम क सुजक करनी दूप करें देका रिख जी महराज जी महराज जी इस बात में कोई अतिशोक्ती नहीं है कि आज पूरे विश्व ने सनातन धर्म की ताकत को वहाँ पर देखा तबी महमान एक तरफ हमारे शंक्राचारे जी एक तरफ यह हम लोगों के लिए सम्मान की हो महराज जी एक सवाल आपसे यह है कुछ लोगों का यह कहना है कि अडानी और अमबानी को देश का लुटेरा कहने वालों के यहाँ उनको जाना नहीं चाहिए था आपको महराज जी इस पर क्या लगता है देखिए हमारे यहाँ हमारे यहाँ जो है उद्योग धंधा जिन लोगों ने लगाया है उनको बहुत बड़ा राष्ट्र के लिए योगदान करने वाला माना गया है उनको सरकारें समर्थन करती हैं और समर्थन ही नहीं करती हैं लाखों करोड रुपय का अनुदान उनको देती हैं अगर कोई उद्योग घटे में चलने लग जाए तो सरकार अपना पैसा दे करके उसको फिर से उबारती है और उबार करके फिर से उनको मौका देती है कि आप चलाईए हमारे देश के प्रधान मंत्री जी ने लाखों करोड रुपया उद्योग पतियों का माप किया है आप लोग बार बार राजनीती में सुनते हो तो राजनीती की दृष्टी से आरोप लगाना की इन्होंने माप कर दिया अलग बात है लेकिन सचाई क्या है सचाई य योगदान है और उनके बिना देश चलना मुश्किल हो जाएगा तो ऐसी परिस्तिती में उनको उठाईगीर कहना उनको जो है लुटेरा कहना यह एक तरह से राजनीतिक भाशा किसी की हो तो उसमें हमें कोई आपति नहीं है